अब्सक्राइब कीजिए पासी चैनल को साथी प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को लेटेस्ट मेडिकल टॉपिक सबसे पहले देखने के लिए अन्वांटिड किट को लेने के बाद ब्लीडिंग कितने टाइम में शुरू हो जाती है यही इस वीडियो में डिसकस करेंगे तो वेलकम बैक गाइस टू पासी चैनल और बिना किसी देरे के आज की ये वीडियो शुरू करते हैं तो गाइस देखिए अन्वांटिड किट के अंदर आपको पास टैबलेट देखने को मिलती है ये देखिए ये अन्वांटिड किट है और इसमें आपको पास टैबलेट देखने को मिल रही है पहली ये टैबलेट मिफे प्रिस्टोन होती है जो की 200 मिलिग्राम की तैबレट है यह मेजो-प्रोोस्टयोर टैबलेट होती है तो जब आप मिफे प्रिस्टोन की टैब्लेट को लोगे तो क्लेने पर कुछ भी नहीं होता मेरा कहने का मतलब है की इस टैबलेट को लेने पर जो लेने वाला है उसको कोई भी problem नहीं होती है लेकिन बहुती rare cases देखे गई हैं जिन में लेने वाले को light bleeding, light abdomen pain और nausea जो की बहुती rare cases की बात कर रहा हूँ, बहुती कम females को ऐसा होता है ओके, आगे जब आप misoprostol की tablet को लोगे जो की usually 2 dose होती है दो tablet को आपने एक बार लेना होता है तो इस tablet को लेने पर 30 से 4 घंटे के बीच में आपको abdomen cramps के साथ bleeding शुरू हो जाती है जो की 24 घंटे तक जादा हो सकती है लेकिन कई case ऐसे भी देखे गई हैं जिन में 24 hour के बात भी bleeding देखने को नहीं मिलती और usually ऐसा माना जाता है कि इस tablet ने काम नहीं किया ठीक है तो usually बहुत सारे reason हो सकते हैं जैसे अगर आपको pregnancy ज़्यादा time की है मतलब कि अगर आपको pregnancy 63 days से ज़्यादा की है तो भी ये tablet काम नहीं करेगी ऐसे ही अगर आपको pregnancy एक महिने से कम की है तब भी ये tablet काम नहीं करती है और कई बारी ऐसा भी होता है कि अगर आप expire kit को ले लेते हो और खाते हो तब भी ये tablet काम नहीं करती और usually जो है bleeding और जो भी इस tablet को लेने पर symptoms देखने को मिलते थे वो नहीं होती है ठीक है ऐसे ही अगर आप इस tablet को गलत method से लेते हो गलत time पर लेते हो तब भी ये tablet अपना काम नहीं करती है गाईज मेरा कहने का मतलब ये है अगर आप इस tablet को right method से लोगे right dose अगर आप लोगे ठीक है तो ये tablet अपना 100% result दिखाती है तो अगर आप इस tablet के बारे में अच्छे से detail में जानकारी को जानना चाहते हो तो आप आई के बटन पर क्लिक कर सकते हैं या फिर वीडियो के last में उस वीडियो का link मिल जाएगा या फिर description box से भी आप उस वीडियो को देख सकते हैं काफी detailed वीडियो है तो गाईज आशा कर यह topic आपके लिए काफी useful और benefit रखता होगा अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like कर देना और अगर आप हमरे channel पर नहीं है तो channel को subscribe करके bell icon को भी press कर देना तो guys मुझे आपका कींती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में एक interesting topic के साथ तक के लिए stay healthy stay fit